कांग्रेस ने हमारे अधिकारों का हनन किया, कांग्रेस ने हमारे अनुच्छेदों को छुपा रखा।
सर, मायावती जी को लेकर भंते जी की क्या सोच है?
अखिलेश जी खुद बीजेपी से मिले हुए हैं और आखिरी दम तक बहन जी के लिए अपना सर भी कटवा सकते हैं, इतना मैं चैलेंज करता हूँ। बहन जी ही एक देश की इकलौती नेता हैं जो कभी सिद्धांतों पर समझौता नहीं करती हैं।
सभी साथियों को जय भीम। साथियों, एक बार पुनः मैं फिर कैसरगंज लोकसभा सीट पर हूं और यहां के प्रत्याशी नरेंद्र पांडे जी हैं और उनके साथ तमाम यहां की जो है आवाम है। कुछ लोगों से हम बातचीत करेंगे, जानेंगे कि आखिर नरेंद्र पांडे जी की और बहुजन समाज पार्टी की क्या स्थिति है यहाँ पर। सर, अ, क्या स्थिति है बहन जी की यहाँ पर?
बहन जी की स्थिति यहाँ पर अच्छी है। अगर हमारा दलित समाज और ब्राह्मण समाज प्लस मुस्लिम समाज अगर एक हो जाता है तो हमको बहुत बड़ी मजबूती मिल सकती है और हम इस बाहुबली को हरा सकते हैं।
जी। जी। सर, थोड़ा पार्टी पर बात करें, बहन जी ने अ, Akash Anand जी को अ, क्यों निकाल दिया? कल स्टेटमेंट आया है बहन जी का।
किस, किसी त्रुटि बस कहीं बात कोई रही होगी आकाश जी की, इसलिए बहन जी ने उनको निकाला है। बहन जी ही एक देश की इकलौती नेता हैं जो कभी सिद्धांतों पर समझौता नहीं करती हैं।
जी।
वो अपने सांसद और विधायक को भी जेल में डलवा दिए हैं बुला करके। कहीं पर भी कोई जरा सी भी गलती करेगा तो बहन जी बख्शने वाली नहीं है। ये एक इकलौती मात्र नेता भारत की है। और जब तक मेरे शरीर में खून रहेगा इस बहुजन समाज के लिए हम लड़ते रहेंगे और आखिरी दम तक बहन जी के लिए अपना सर भी कटवा सकते हैं, इतना मैं चैलेंज करता हूँ।
आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि बहन जी के अंदर इतनी हिम्मत कहाँ से आती है। ऐसे ऐसे लोग हैं जो बहन जी के लिए कर गुजरने की तमन्ना रखते हैं। आप लोग जानते होंगे कि बहन जी आखिर चुनाव दो बार हार चुकी, उसके बाद भी हिम्मत कहाँ से आती है। तो ऐसे लोग हैं जो बहन जी के लिए दृढ़ संकल्प बने हुए हैं, बहन जी के साथ कठिन परिश्रम कर रहे हैं, इसलिए बहन जी वो हारती नहीं है, अपने जो है संकल्प से कभी हारती नहीं है, इसीलिए इन जैसे लोगों की वजह से। सर, बहन जी को लोग संवैधानिक पार्टी इसीलिए कहते हैं शायद कि Akash Anand जैसे लोग को निकाल दिया जो उनके भतीजे हैं। तो आप लोग बहन जी के लिए रैली सुना है प्रयागपुर में लगी हुई है, तो कै हाँ श्रावस्ती में लगी हुई है, तो कैसे प्रोग्राम बना रहे हैं?
श्रावस्ती में है। बहन जी को रैली के लिए हम लोग जो है छोटी गाड़ियों से और बड़ी गाड़ियों से सारी व्यवस्था मैनेज करके लोगों को अधिक से अधिक लोगों को पहुंचाएंगे, उनके विचारों को उनके सुनने के लिए काफ़ी से काफ़ी लोगों को प्रेरित करेंगे ताकि लोग वहां पर पहुंचें और बहन जी के विचारों को सुनें कि पुनः फिर इस बहुजन समाज में एक नई चेतना, नई क्रांति की ऊर्जा लेकर के आवें और पार्टी के लिए, मिशन के लिए काम करें।
सर, अखिलेश यादव ने भी दो दिन पहले कहा है कि बहन जी को वोट देने का मतलब हुआ बीजेपी को वोट देना।
सर थोड़ा इस पर बयान दीजिए।
अखिलेश यादव जी ने जो बात कहा है वो सरासर निराधार है। बहन जी ही एक ऐसी एकलौती नेता हैं इस देश की जो सभी ए, समाज को लेकर के चलती हैं और कभी भी वो अपने सिद्धांतों पर समझौता नहीं करती हैं। अखिलेश खुद बीजेपी से मिले हुए हैं, अखिलेश जी खुद बीजेपी से मिले हुए हैं। उनके क्रियाकलाप अभी थोड़े ही दिन पहले मैंने देखा था एक चैनल पर कि वो अमित शाह जी से मुलाकात करके आए हैं और जब जब आवश्यकता पड़ी है तो मोदी जी को उनके शादी में भी गए हैं। मुलायम सिंह उनको हमेशा आमंत्रित करते हैं, लेकिन बहन जी ने कभी ऐसा नहीं किया है। वो बीजेपी से कैसे मिली हुई? मिले हुए तो अखिलेश जी हैं।
सर, मुसलमानों को लेकर अखिलेश यादव जी का जो है ज़्यादा लगाव दिख रहा है।
मुसलमान भाइयों से मेरा जो निवेदन है कि यदि अगर जितना पंद्रह परसेंट यदि वोट बीएसपी को मिला 2022 के चुनाव में, और अगर इसी तरह से अगर मुस्लिम भाई अगर जो जुड़ करके 22 परसेंट उनका वोट था, अगर जो एक तरफा वोट करते तो आज जो दशा समाज की है, जो आज जो क्राइम बढ़ रहे हैं, आज गवर्नमेंट बीएसपी की होती और एक अच्छी सरकार होती। लेकिन आप लोग बार बार भूल करके ये ऐसा काम कर रहे हैं।
उत्तर प्रदेश के लोकसभा कैसरगंज सीट पर बहन जी ने पहले ब्राह्मण प्रत्याशी को उतारा, उसके बाद समाजवादी पार्टी ने भी ब्राह्मण प्रत्याशी को उतारा। तो फैसला आप लोग कर सकते हैं कि बीजेपी की बी टीम कौन है आखिर, क्योंकि अगर यहाँ पर किसी और आ, कास्ट के लोगों को उतारा जाता है, मैं कास्ट की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि बाबा साहब ने यहाँ पर कैटेगरी बनाई है ओबीसी, एससी, एसटी, माइनॉरिटी और जनरल कैटेगरी, इसीलिए मैं कास्ट की बात कर रहा हूँ। और कास्ट की इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि भारत एक जाति प्रधान देश है और भारत की जातीय सच्चाई है वो जातीय ही है। आईआरसी का अड्डा अंबेडकर पार्क, अखिलेश यादव।
अयासी का अड्डा जो राम मनोहर लोहिया पार्क बनाया है वो है।
बहन जी ने Ram Manohar Lohia institute of science बनाया है, उस पर क्या कहेंगे?
बहन जी ने जो कार्य किए हैं आज तक इस भारत में किसी ने नहीं कर पाया है। जितने डिग्री कॉलेज बनवाए बहन जी ने, जितने इंस्टीट्यूट बनवाए, इंजीनियरिंग कॉलेज बनवाया, क्या नहीं किया बहन जी ने, एक्सप्रेस वे बनवाया, जितना काम बहन जी ने किया है आज तक के इस भारत के भारत में जितने हमारे यूपी में जितने मुख्यमंत्री हुए किसी ने भी काम नहीं किया है।
अखिलेश यादव मुसलमानों की माँ नहीं बोलना चाहते हैं, जबकि मायावती जी हल्द्वानी की घटना पर भी मुसलमानों का पूरा साथ देती हैं, उस पर क्या कहेंगे?
उस पर मेरा ये कहना है कि अखिलेश हर मुस्लिम शब्द से बचना चाहते हैं। जब दिल्ली पर नमाजियों पर जूते मारे जा रहे थे तो उन्होंने कहा कि प्रार्थनाओं पर प्रहार ये अच्छा नहीं है।
हाँ, उन्होंने नमाज नहीं कह पाया।
हल्द्वानी की घटना हुई, नमाज नहीं कहा, मुस्लिम शब्द से परहेज करते हैं। और बहन जी ने तो लगभग बीस बाईस टिकट जो है
अस्सी में चार प्रत्याशी समाजवादी ने उतारा है मुस्लिम समाज को।
ये है, आप मुस्लिम समाज को ये निर्णय करना है कि हमारा हितैषी कौन है, जो आपको अधिक टिकट देगा वही तो उससे चुन करके जब जाएंगे तो अपने समाज की आप लोकसभा में आवाज़ उठाएंगे।
मैं आपको बता दूं कि बहन जी चाहती हैं कि हर एक जो है कास्ट का व्यक्ति, हर एक धर्म का व्यक्ति अपनी भागीदारी लोकसभा विधानसभा में अपना जो है निभाए, ताकि उसको किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। क्योंकि काशीराम साहब ने कहा था कि राजनीतिक रूप से आप मजबूत जब होंगे तो आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। तो मायावती जी ठीक उसी विचारधाराओं पर चल करके और कांशीराम साहब जी की बात मान करके बाबा साहब अंबेडकर के विचारधाराओं पर चल करके मुस्लिम समाज को उनकी बराबर की भागीदारी दे रही हैं, ब्राह्मण समाज को बराबर की भागीदारी दे रही हैं। अखिलेश यादव सपा राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा सीट पर लगभग चौंसठ या पैंसठ लोकसभा सीट वो लड़ रहे हैं, जिसमें सिर्फ चार प्रत्याशी मुस्लिम समाज के उतारे हैं। उनके समय उनके नज़र में मुस्लिम समाज पढ़ा लिखा नहीं है। और बहुजन समाज के प्रत्याशी, बहुजन समाज के कार्यकर्ताओं से हम जानेंगे या आम जनता से जानेंगे कि आखिर मुस्लिम समाज को लेकर के मायावती जी की क्या सोच है। सर, मायावती जी को लेकर भंते जी की क्या सोच है? सर थोड़ा इधर आ जाइए, सनलाइट ज़्यादा है।
सबसे पहले भगवान तथागत गौतम बुद्ध को नमन करते हुए हमारा सोच ये है कि जिस प्रकार से बहन जी ने चार बार में जो अपनी सरकार में इस बहुजन समाज को उठाने का काम किया, सर्व समाज को लेकर के, चाहे वो मुस्लिम समाज हो, चाहे वो ब्राह्मण समाज हो, चाहे क्षत्रिय समाज हो, या एससी ओबीसी एसटी कोई भी रहा हो, सबको ऊपर उठाने का काम किया है। हम चाहते हैं कि हिंद जो दलित वर्ग हैं, जो पिछड़े वर्ग हैं और मुस्लिम समाज के लोग हैं, ये सभी लोग अब एक हो जाएं, अपने सोच को बदलें, पुरानी सोचों को त्याग करके सभी लोग एक होकर के, एकजुट होकर के बहन कुमारी मायावती जी को प्रधानमंत्री बनाने का काम करें। अगर किसी भी प्रकार की कोई कमी उनको नज़र आती है तो उसको आपस में मंत्रणा करें, सोचें, समझें, जानें कि आखिर वास्तविकता क्या है। हम आपको सबको बरगलाने का काम समाजवादी पार्टी कर रही है, कांग्रेस कर रही है, और हम लोग अगर एक हो गए तो निश्चय ही बहुजन समाज पार्टी जीतेगी और बहन कुमारी मायावती जी प्रधानमंत्री बनेगी। यही हमारी सोच है।
कांग्रेस पार्टी का आपने नाम लिया तो थोड़ा उस पर बातचीत कर लेते हैं। कांग्रेस पार्टी गांधीवादी विचारधारा पर अभी तक चुनाव लड़ रही थी, लेकिन अब बाबा साहेब के विचारधाराओं पर आई है। इसको आप क्या कहेंगे? कुछ लोग कह रहे हैं सांप नाग तो कोई नागनाथ, पता नहीं क्या क्या बता रहा है, उस पर आपकी क्या राय है कांग्रेस को लेकर?
देखिए, कांग्रेस चूँकि इससे पहले लोगों को मालूम नहीं था, चाहे वो मुस्लिम समाज का रहा हो, चाहे दलित समाज का रहा हो, चाहे ओबीसी समाज का रहा हो, उसको यही पता था कि कांग्रेस अगर नहीं आती तो हम लोग आज़ाद नहीं होते, कांग्रेस अगर नहीं आती तो हम लोग ऊपर नहीं उठते। लेकिन जब धीरे धीरे सारे समाज को ये पता लग गया कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की कलम अगर मजबूत नहीं होती, बाबा साहब ने अपनी कलम से हम लोगों को मजबूत नहीं किया होता, तो आज हम लोग इस स्थिति में नहीं पहुंचते। कांग्रेस ने हमारे अधिकारों का हनन किया, कांग्रेस ने हमारे अनुच्छेदों को छुपा रखा। अगर कांग्रेस ने हमें पूर्ण रूप से हमारा अधिकार दे दिया होता तो आज ये रोने की स्थिति आती है। जो जगह जगह पर मर्डर हो रहे हैं, जो जगह जगह पर छिनैती और लूटखोरी हो रही है, ये नहीं होती। ये सारी जड़ जो है कांग्रेस है। आज कांग्रेस से जुड़े हुई जो दूसरी पहलू हमारी भारतीय जनता पार्टी है, जिससे हम लोगों को सताया जाता है, हमारे समाज को सताया जाता है, ये केवल कांग्रेस की देन है।
कर चुका है। उन्होंने सभी समाज के लोगों को सम्मान देने का काम किया। छब्बीस बाबरी जो है बहन कुमारी मायावती तोड़ने का काम किया।
तो बहन जी की रैली ग्यारह तारीख को है, पूरा समाज जाएगा?
आज बच्चे मर रहे हैं, चाहे बकवा देख रहे कोई पूछने वाला
हाँ, सब सब समाज के लोग जाएंगे, समर्थक हैं।
किसने दिया ताकत? बहन कुमारी मायावती ने ताकत दिया।
आज बहुत अल्प समय में हमारे प्रत्याशी महोदय आए हैं, फिर भी हमारे यहाँ की जनता जो है वो पहले से जागरूक है। वो बहन जी को सुनने के लिए, बहन जी को जानने के लिए वो यहाँ अपने साधन से भी तैयार है कि हम लोग जा कर के वहाँ बहन जी को सुनेंगे।
हमारी नेता बहन कुमारी मायावती बराबर ना कोई छोटा ना कोई बड़ा है, सब बराबर है।
तो हम मौजूद थे इसमें लोकसभा कैसरगंज में और ये विधानसभा कर्नलगंज है।
और बहन जी ने देखा कि समाज जो पीछे है उसको आगे बढ़ाने का काम किया बहन जी।
यहाँ पर स्थित बहन जी की जो ज़मीनी हकीकत है वाकई में सच है। इस समय अगर दलित, मुस्लिम और ब्राह्मण का गठजोड़ हो जाता है तो तकरीबन छप्पन सत्तावन परसेंट बीएसपी का वोट हो जाता है।
देखिए संजय संजय सिंह ने जो बयान दिया वो अपना बयान रखते हैं, उनका उनके चक्कर में नहीं पड़ना।
अगर ऐसे में देखा जाए तो बीएसपी की यहाँ से जो सांसद प्रत्याशी हैं वो निकल सकते हैं, यदि ये समीकरण बन जाता है, जातीय समीकरण बन जाता है तो।
नहीं, उनके बारे में हमको कुछ नहीं बोलना। हमको जो बहन जी जितना कहेंगे उतना चलेंगे। अगर बहन जी ने कहा कि तुमको कुएं में कूद जाना है तो हमको कुएं में बहन जी ने कहा तुमको कुएं से बाहर आ जाना है, हमको कुएं से बाहर आना।
और रही सवाल बीजेपी के बी टीम वाला, तो आपको मैंने पहले बता दिया कि यहाँ पर बीएसपी ने ब्राह्मण प्रत्याशी उतारने के बाद ही अखिलेश यादव जी ने अपने प्रत्याशी को उतारा।
हमारे हमने पहले ही कहा कि हमारे यहाँ सिर्फ एक नेता है बहन कुमारी मायावती।
बाकी आप लोग की क्या राय है, क्या प्रतिक्रिया है, अपना सुझाव जरूर दीजिएगा हमें।
हम लोग पार्टी के सिपाही हैं, जो बहन जी कहेंगे वही करेंगे।
जय भीम, नमो बुद्धाय।